गुड मॉर्निंग आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से कैलकुलेशन करके लेवल्स को ड्रॉ किए जाते हैं और ये बहुत पावरफुल है, ठीक है। तो आज जो मैं आपको बताऊंगा वो बेसिकली क्या है, ये जो टेक्निक है लेवल ड्रॉ करने का वो बेसिकली क्या है, फॉर्मूला बेस्ड टेक्निक है, कैलकुलेशन बेस्ड टेक्निक है और ये बहुत पावरफुल है। मैंने पर्सनली इसको यूज करता हूँ। तो आपने देखे होंगे रिसेंटली मैंने जो ट्रेड लिया था, जो मैंने टेलीग्राम पर मैं भी मैंने स्क्रीनशॉट शेयर किया था, आपने देखे होंगे मैंने यहाँ पर बाई किया था और ये 2000 पॉइंट की ये रैली को भी कैप्चर किया था। उसके बाद यहाँ पर सेल करके ये 1000 पॉइंट का भी रैली कैप्चर किया था। उसके बाद ये वाले भी कैप्चर कर रहा था। तो जो भी है मैंने स्क्रीनशॉट आप चेक कर सकते हो, मैंने शेयर भी किया था स्क्रीनशॉट। तो कहने का मतलब देखिए एंट्री वगैरह जो करता हूँ वो तो ठीक है, 920 सेटअप से एंट्री करता हूँ, 920 गोल्डन स्ट्रेटेजी है अपनी, कुछ कैलकुलेशन के बेसिस पर मैं एंट्री करता हूँ। बट जो लेवल ड्रॉ करने का जो तरीका है वो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से लेवल ड्रॉ किए जाते हैं, कैलकुलेशन बेस्ड है और ये बहुत पावरफुल है। और ये चाहे आप पोजिशनल ट्रेड के लिए भी यूज कर सकते हो, इंट्राडे के लिए भी यूज कर सकते हो, Nifty के लिए, Banknifty के लिए या किसी स्टॉक के लिए भी आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। तो और ये बहुत पावरफुल है और इजी भी है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी आपको किस तरह से कैलकुलेशन बेस्ड लेवल निकाल के आते हैं। इसके लिए Excel sheet मेरे पास है, Excel sheet के अंदर मैं वैल्यू पुट करूंगा, ऑटोमेटिक वो आपको लेवल्स निकाल के दे देगा। आपको सिर्फ लेवल को यहाँ पर पुट करना है, एंटर करना है, डालना है, लेवल को ड्रॉ करना है, वो ऑटोमेटिक आपको सब कुछ दिख जाएगा, ठीक है। और ये आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मार्केट कहाँ से गिरा था, यहाँ पर एक लेवल ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से गिरा था एक लेवल ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से गिरा था, बीच में भी कहाँ पर सपोर्ट लिया लेवल ड्रॉ करता हूँ। तो कहने का मतलब आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आपको फिर एक काम करने है, बाकी आपको सारा काम एक्सेल से आपको करके दे देगा। बहुत पावरफुल, मैं आपको चेक कराऊंगा तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। Nifty Banknifty के लिए भी आप उसको अप्लाई कर सकते हो। चलिए मैं Nifty का भी चार्ट ओपन कर लेता हूँ और ये वन डे का चार्ट है। अभी आपको कुछ करना नहीं है, आपको करना है, देखिए मैं एक चीज आपको बताता हूँ, मार्केट के अंदर जो भी आप देखते हो ना, जो भी मूवमेंट है, चाहे ये वाला अप साइड मूवमेंट हो, डाउन साइड मूवमेंट हो, ये सब कुछ प्री प्लान्ड है, पहले से सब कुछ प्लान्ड है, कैलकुलेशन बेस्ड है। भले ही सुनने में थोड़ा सा अजीब सा लगेगा बट सच्चाई यही है। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ आपको। मैंने जैसे आपको बता दिया था कि फिबोनाची के केस बता दिया था, फिबोनाची आपने देखे होंगे कि मान के चलो मार्केट यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, एक अपसाइड की उसने रैली दिखाई, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा नीचे आया और यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। आप देखिए इसका हाई ये है, लो ये है, मार्केट यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन फिबोनाची से ये पता लगा सकते हो आप, कैलकुलेशन करके ये पता लगा सकते हो, मार्केट देखिए यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, अगर मार्केट अपने हाई को ब्रेक करता है तो कहां तक जाएगा, कहां से जाके रिवर्सल लेगा, ये आपको पहले से पता चल जाएगा फिबोनाची से। ब्रेक करने से पहले मेरी बात को सुनिए, मार्केट यहां पर ट्रेड कर रहा है, मार्केट इस जगह पर ट्रेड कर रहा है, अभी तक हाई को ब्रेक नहीं किया, लो को ब्रेक नहीं किया।
मार्केट हाई को भी ब्रेक कर सकता है या तो मार्केट नीचे की तरफ भी ब्रेक करके जा सकता है। तो मार्केट अभी तक किसी को ब्रेक नहीं किया, मार्केट यहां पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन आप फिबोनाची से पता कर सकते हो कि अगर मार्केट अपने हाई को ब्रेक करता है तो कहां तक जाएगा, कहां से रिजेक्शन लेगा, या अगर मार्केट अपने लो को ब्रेक करता है तो कहां से सपोर्ट लेगा। ये आपको सब कुछ पहले से पता होता है कैलकुलेशन करके फिबोनाची के हिसाब से। तो कहने का मतलब मार्केट के अंदर जो भी मूवमेंट होते हैं वो सारी चीज आपको पहले से पता चल जाएगा, ब्रेक करने से पहले पता चल जाएगा। अगर ब्रेक करता है ऊपर की तरफ कहां तक जाएगा, अगर नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो कहां तक जाएगा, कहां से सपोर्ट लेगा, ये सब कुछ आपको पहले से पता होता है। फिबोनाची में हमने वो चीज देख ली है, क्लास में भी बताया था। तो कहने का मतलब यह है कि मार्केट के अंदर जो भी मूवमेंट होते हैं वो सब कुछ क्या होता है, कैलकुलेशन बेस्ड होता है, ठीक है। और ये जो आज जो टेक्निक बताऊंगा आपको वो फिबोनाची से भी पावरफुल है। आपको कुछ नहीं करना होता है, मार्केट के अंदर जो भी आपको हाई लग रहा है, लो लग रहा है, बस उसको आप उठा लो। कहने का मतलब फॉर एग्जांपल मार्केट यहां पर ट्रेड कर रहा है, इस जगह पर ट्रेड कर रहा है, तो आप देखो कि इसके आसपास बड़ा हाई कौन सा है, स्विंग हाई कौन सा है, लो कौन सा है, दोनों में से कोई सा भी उठा लो। तो मार्केट अगर यहां पर ट्रेड कर रहा है तो मैं देखूंगा कि स्विंग लो ये लगा था लेटेस्ट और स्विंग हाई ये लगा था लेटेस्ट उसके आसपास के। तो चाहे आप इस स्विंग हाई को पकड़ लो या तो आप लो को पकड़ लो, आपका काम हो गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलो, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल मार्केट यहां पर ट्रेड कर रहा है, एग्जाम्पल ले रहा हूं, यहां पर ट्रेड कर रहा है, तो स्विंग हाई कहां लगा है लेटेस्ट, ये वाला। तो चाहे आप ये वाला हाई पकड़ लो या तो जो लेटेस्ट लो है ये वाला लो पकड़ लो, चाहे आप चाहते हो तो ये वाला लो भी पकड़ सकते हो। कहने का मतलब मार्केट जहां पर ट्रेड कर रहा है उसके आसपास के स्विंग हाई या स्विंग लो दोनों में से कोई सा भी एक पकड़ लो, ठीक है, उठा लो, दोनों में से कोई सा भी उठा लो और उसके बाद आप इस Excel sheet के अंदर डाल दो। ये देखो ये लिखा हुआ है हाई और लो। तो मार्केट के अंदर जो भी आपको जहां पर ट्रेड कर रहा है उसके आसपास के या तो स्विंग हाई या तो स्विंग लो, दोनों में से कोई सा भी आप यहां पर एंटर कर दो, वो ऑटोमेटिक आपके लिए लेवल निकाल के दे देगा। तो यहां पर देखिए दो टेबल है, एक देखिए आपके ये वाले टेबल है और एक देखिए ये वाले है, दोनों में से कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम है, बट डिफरेंस थोड़ा सा ये है कि डेविएशन का, डेविएशन का मतलब है जो दो लेवल के बीच में डिस्टेंस कितनी है, बस उसके फर्क है, ठीक है। तो ये जो टेबल है ये बेसिकली मैंने पोजिशनल ट्रेड के लिए यूज करता हूं और ये जो टेबल है ये बेसिकली इंट्राडे के लिए यूज कर सकते हो। पोजिशनल ट्रेड के लिए क्या होता है, दो लेवल के बीच में डिस्टेंस ज्यादा चाहिए होता है, ठीक है, इसलिए ये वाला यूज करो। और अगर आप इंट्राडे करने हैं तो दो लेवल के बीच में डिस्टेंस कम चाहिए होती है, तो उस केस में आप ये वाले यूज कर सकते हो। हालांकि इंट्राडे के लिए ऑलरेडी अलग से शीट है, यहां पर देखो लिखा हुआ इंट्राडे अलग से शीट है, यानी पंद्रह मिनट के हाई या वन आवर के बेसिस पर जो हाई है या लो है उसके बेसिस पर हाई लो यहाँ पर पुट कर सकते हो। वो इंट्राडे के लिए अलग से ऑलरेडी है। फिर भी अगर आपको पोजिशनल के लिए ट्रेड के लिए करना है तो ये वाले टेबल यूज कर सकते हो, मैं इसको यूज करता हूं। अगर इंट्राडे के लिए करना है तो आप ये वाले टेबल यूज कर सकते हो, ठीक है। इंट्राडे के लिए करना है तो देखिए ये जो ब्लू कलर के जो आपको देख रहे हो ब्लॉक, ये वाला लेवल वो आप उठा लो, डिस्टेंस आपको ज्यादा मिलेंगे। और कम डिस्टेंस चाहिए तो आपको और ये वाला उठा सकते हो। और इंट्राडे की बात बाद में करेंगे, अभी सिर्फ पोजिशनल की बात करते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब पोजिशनल ट्रेड करना है तो आप ये वाला उठा सकते हो, इंट्राडे करना है तो आपको ये वाला उठा सकते हो, ठीक है। <coughs> तो अगर आप ये वाला यूज करोगे तो यहां पर देखिए कि दो टेबल है, यहां पर एक Resistance लिखा हुआ है, एक सपोर्ट लिखा हुआ है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखिए अगर मार्केट एक नीचे आ रहा है, नीचे आने के बाद कहीं स्विंग लो लगाया है, उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो जब ऊपर की तरफ जाएगा मुझे ये पता करना है कि ऊपर की तरफ कौन-कौन से लेवल है जहां से मार्केट Resistance ले सकता है, यानी ऊपर की तरफ लेवल कौन-कौन सा चाहिए, यानी Resistance चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, ये वाला लो उठाऊंगा और यहां पर लो पुट कर दूंगा, तो ऑटोमेटिक मार्केट आपके ऊपर की तरफ Resistance आपको निकाल के दे देगा। सिमिलरली अगर मान के चलो कि मार्केट यहां से हाई लगाने के बाद मार्केट नीचे की तरफ गिर रहा है, तो मुझे ये देखना है कि नीचे की तरफ कौन-कौन से लेवल है, यानी सपोर्ट कौन-कौन सा है, ये पता करने के लिए ये जो हाई है इस हाई को मैं उठा के यहां पर डाल दूंगा, तो मार्केट आपको यहां पर सपोर्ट निकाल के दे देगा, नीचे की तरफ आपको लेवल निकाल के दे देगा। इसलिए यहां पर दो टेबल बनाए थे, एक आपका Resistance के लिए, एक आपका सपोर्ट के लिए। अगर मार्केट नीचे से ऊपर जा रहा है तो लो को पकड़ लो और लो डाल यहां पर पुट कर दो, ऑटोमेटिक आपका ऊपर की तरफ का लेवल यानी Resistance आपको निकाल के दे देगा। और अगर अगर मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है तो ये जो हाई है स्विंग हाई, ये यहां पर पुट कर दो, तो आपके लिए नीचे की तरफ लेवल निकाल के दे देगा, यानी आपको सपोर्ट निकाल के दे देगा। ये है इस टेबल को यूज करने का तरीका। अगर आप इस टेबल को यूज करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा, कोई सा भी स्विंग हाई या स्विंग लो यहां पर डाल दो, वो आपको लिए लेवल आपको निकाल के दे देगा। और ये जो ब्लू वाला जो है बॉक्स है, ये वाला लेवल आप उठा लो, पोजिशनल के लिए उठा सकते हो, इंट्राडे के लिए भी उठा सकते हो, ठीक है। बाकी जो इंट्राडे के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं पोजिशनल के लिए बता रहा हूं आपको, तो ये वाला टेबल भी यूज करूंगा। तो देखिए ये है Nifty के चार्ट है। Nifty के चार्ट के अंदर देखोगे कि कुछ बैकटेस्ट करके दिखाऊंगा आपको किस तरह से मार्केट ने रिएक्ट किया है। देखिए Nifty ने यहाँ पर एक लो लगाया था, उसके बाद मार्केट ने ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ऊपर की तरफ जब जा रहा है तो ऊपर की तरफ कौन-कौन से लेवल आ सकता है या लेवल आएगा, वो मैं यहाँ पर आपको निकाल के दिखाऊंगा और आपको दिखाऊंगा किस तरह से मार्केट ने उसको रिएक्ट किया है, बढ़िया तरीके से रिएक्ट करता है, ठीक है। तो देखिए ये जो कैंडल है रेड कलर का, ये सबसे लो है। यहाँ पर लो देखिए, यहाँ पर लो लिखा हुआ सबसे नीचे यही है। तो लो कितना लगा हुआ है, 16,828। यहाँ पर देखिए लिखा होगा 16,828। तो मैंने यहाँ पर क्या करूंगा, यहाँ लिख दूंगा मैं हज़ार आठ सौ अट्ठाईस। जैसे मैंने पुट किया ऑटोमेटिक यहाँ पर लेवल निकल के आ गए। अब मैं इन लेवल को पुट करूँगा चार्ट के अंदर और देखूँगा, दिखाऊँगा आपको किस तरह से मार्केट रिएक्ट करता है। उसके बाद कुछ और चीज आपको दिखाऊँगा। पहले लेवल को मैं पुट कर लेता हूँ, उसके बाद कुछ और चीज दिखाऊँगा। तो <coughs> सॉरी, सबसे पहले क्या लेवल निकल के आता है, ये देखिए 17088। तो मैंने इसको पुट कर देता हूँ 17088। कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, one seven, one seven zero eight eight. पहले लेवल को मैं फटाफट ड्रॉ कर लेता हूँ, उसके बाद कुछ और चीज आपको दिखाऊँगा, ठीक है। उसके बाद कौन से लेवल आता है, ये देखिए 17,350, मैंने इसको पुट कर दिया 17,350, ठीक है। फटाफट मैं लेवल ड्रॉ कर लेता हूँ। उसके बाद क्या है, सत्रह हजार छह सौ पंद्रह, सत्रह हजार छह सौ पंद्रह, सत्रह हजार छह सौ पंद्रह। नेक्स्ट कौन सा लेवल है, ये देखिए seventeen eight eight one, seventeen eight eight one, seventeen eight eight one, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या आ रहा है, अट्ठारह हजार एक सौ पचास, eighteen one five zero, eighteen one five zero, eighteen one five zero, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है, ये देखिए अट्ठारह चार सौ बीस, अट्ठारह चार सौ बीस, अट्ठारह चार सौ बीस। पहले लेवल को ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आपको बताऊँगा कुछ चीज और। उसके बाद देखिए eighteen thousand six ninety three, eighteen six nine three, eighteen six nine three, eighteen six nine three, ठीक है। उसके बाद देखिए eighteen nine six seven, eighteen nine six seven, eighteen nine six seven, eighteen nine six seven. उसके बाद क्या है, ये देखिए nineteen two four four, nineteen two four four, nineteen two four four, nineteen two four four, ठीक है। दो तीन और लेवल ड्रॉ कर लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ। उसके बाद क्या है, ये देखिए nineteen five two two, nineteen five two two, nineteen five two two, nineteen five two two, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, आपको ध्यान से देखिए। <clears throat> पहले देखिए लेवल को रेस्पेक्ट किया कि नहीं किया वो चेक कर लीजिए। मार्केट ने ऊपर गया, उस लेवल को ब्रेकआउट दिया, देखिए पोजिशनल के लिए है, ठीक है। ब्रेकआउट दिया, टेस्टिंग किया, मार्केट ऊपर निकल गया, यहाँ से Resistance लिया, नीचे आया, सपोर्ट लिया, सस्टेन किया, अगेन देखिए ब्रेक करके निकल गया, अगेन देखिए यहाँ से Resistance लिया, अगेन देखिए नीचे आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, क्लोजिंग भी ऊपर दिया, सस्टेन किया, ठीक है। करने के बाद मार्केट एक ऊपर की तरफ मूवमेंट यहाँ से <coughs> दे दिया। अगेन देखिए मार्केट आया, सपोर्ट लिया, निकल गया, यहाँ पर Resistance लिया, फिर निकल गया। इस तरह से मार्केट उसको रिस्पेक्ट कर रहा है, किस तरह से आप खुद जाके चेक करिए, ठीक है। उसके बाद देखिए आया, सपोर्ट लिया, लेने के बाद अगेन ऊपर चला गया। तो अब जो मैं बोलने वाला हूं उसको सुनिए, ये पोजिशनल के लिए है। और ये जितने भी लेवल्स है वो हमने किस बेसिस पर लिया था, नीचे से हमने जो लो निकाला था हमने उस लो के बेसिस पर ये सारे लेवल निकल के आए थे और मार्केट ने बढ़िया तरीका से उसको रेस्पेक्ट कर रहा है, जाके आप चेक भी कर सकते हो। देखिए किस तरह से रेस्पेक्ट मार्केट ने उसको कर रहा है, ठीक है। तो ये पोजिशनल के लिए है, मुझे पता है कि इस लेवल को ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट लेवल तक मार्केट वहां तक पहुंचेगा, ठीक है। अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ सकता है कि देखिए ये जो लेवल हमने निकाला था किस बेसिस पर निकाला था हमने, पीछे जो लो लगा था उसके बेसिस पर हमने ये लेवल निकाले थे। मैं अगर चाहता हूं तो ये जो Excel sheet से आगे के लेवल भी नहीं निकाल सकता, यहां से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको चाहता हूं तो कर सकता हूं, लेकिन अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आता है कि मार्केट ने, देखिए यहां से देखिए समझाता हूं आपको, ये जो लेवल निकाले थे हमने किस बेसिस पर निकाले थे, इस लो के बेसिस पर निकाले थे, ये लेवल निकाल के आया था। आपके मन में क्वेश्चन ये आ सकता है कि मार्केट ऊपर तो निकल गया, उसके बाद नीचे आया और एक नया लो लगा, न्यू लो, उसके बाद मार्केट ऊपर जा रहा है। तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता है, अब जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो क्या मैं ये न्यू लो को कंसीडर कर सकता हूं अपने Excel sheet के अंदर, या मैं पुराने लो को ही कंसीडर करूं? यानी ये जो लेवल निकल के आ रहा था, ये जो पुराने जो लो है उसके बेसिस पर ये लेवल निकल के आया था, इसको मैं क्या कंटिन्यू करूं आगे की तरफ, या ये जो न्यू लो लगा था इसके बेसिस पर लेवल में निकालूं? ये मन में क्वेश्चन आ सकता है। तो आंसर ये है कि आप ले सकते हो, यानी आप जो पहले जो लो लगाया था उसके बेसिस पर जो Excel sheet के अंदर आपने डाले थे, जो भी लेवल निकाल के आ रहे थे उसको आप यहाँ पर कंटिन्यू आप कर सकते हो, है ना। कंटिन्यू करने का मतलब है ये जो देखो आप Excel sheet चेक करोगे ना तो ये जो देखो नीचे की तरफ और भी लेवल है, इसको आप कंटिन्यू कर सकते हो। या तो जो रिसेंट लो लगा है इस लो को भी अगर आप Excel sheet के अंदर एंटर करोगे तो जो भी लेवल यहां पर निकाल के आएगा वो भी यूज कर सकते हो, दोनों में कोई फर्क नहीं है, ठीक है। ये मैं आपको बोलना चाहता हूं। चलिए मैं आपको चेक करके आपको दिखाऊंगा तो आपको चीजें और समझ में क्लियर हो जाएंगे आपको, ठीक है। जैसे देखिए <clears throat> ये जो लाइन जो पहले ड्रॉ किए थे किसके बेसिस पर है, पुराने लॉ के बेसिस पर। अगर मैं न्यू लॉ को कंसीडर करता हूं तो देखिए न्यू लॉ कौन सा, ये वाला रेड कैंडल देखिए सबसे नीचे है कितना है, ये देखिए यहाँ पर लॉ देखिए कितना है 19,230। अगर देखिए 19,230 यहाँ पर पुट करता हूं मैं तो देखिए क्या आ रहा है 19,501। अब 19,501 को मैं पुट कर रहा हूं, देखिए, ठीक है। मैं कलर को थोड़ा चेंज करता हूं डिफरेंशिएट करने के लिए दो लेवल को, 19,501। तो आप यहां पर एक चीज ध्यान से देखिए, ये जो रेड कलर की लाइन है ये किसके बेसिस पर है, ये है इस वाले लो के बेसिस पर, ये वाला जो लो है इसके बेसिस पर ये रेड कलर की लाइन आई थी। और ये जो ब्लैक कलर की लाइन है ये किसके बेसिस पर है, ये जो पुराने लो लगे थे। तो कहने का मतलब पुराने लो को कंसीडर करके चलोगे तो आपके ऊपर की तरफ लेवल निकल के आएगा।
और अगर आपने न्यू रिसेंट लो लगा है उसको अगर कंसीडर करते हो, फ्रेश कंसीडर करते हो, तो उसका भी जो लेवल आएगा वो भी देखिए दोनों पास पास में आएगा, ज्यादा फर्क नहीं होता, ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। इसलिए आप कोई से भी लो को पकड़ लो, या तो आप जो पुराने लो, लो को जो कंसीडर किया तो उसके हिसाब से आपको लेवल को ऊपर की तरफ ड्रॉ करके चलो आप, कोई दिक्कत नहीं है। या तो न्यू, जो न्यू लो लगा है उसको भी आप कंसीडर करके आगे चल सकते हो, ठीक है। ये समझ में आ गई, ठीक है। अब मैं आपको एक काम कराता हूं, <clears throat> ये तो आपने यूज करना आपको दिखा दिया, इसको एक बार आपको यूज करके दिखाता हूं। सेम लो, चाहे आप पुराने उठा लो या नया वाला जो लो है 19,223 ये डाल दो, तो ये डाल दिया, ये देखिए लेवल निकल के आ रहा है। अब मैं इनको एक बार यूज करके दिखता, दिखाता हूं आपको। ये जो आपको देख रहे हो ब्लू कलर के जो बॉक्स है, ये वाला कौन कौन सा लेवल है, ये वाला लेवल है। मैं एक बार आपको पुट करके दिखाता हूं कि ये वाला भी यूज करोगे, ये वाला, ये वाला टेबल यूज करोगे, फिर भी देखिए किस तरह से काम करता है मार्केट में। यानी आप दोनों में से कोई सा भी यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले कौन सा आ रहा है देखिए, 19,361 है। चलो इसको भी पुट करके अपन देख लेते हैं। उन्नीस हजार तीन सौ इकसठ, उन्नीस हजार तीन सौ इकसठ, सॉरी, ठीक है, सॉरी, जैसा बता देना कि ये जो लेवल है आप इंटरडे के लिए यूज कर सकते हो। उसके बाद क्या है, उन्नीस हजार क्या है, पांच सौ एक, उन्नीस हजार पांच सौ एक, ये वही लेवल है, देखिए जो बीच वाले लेवल है। उसके बाद क्या है, उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस, ये देखिए उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस, उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस, उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस, ये लेकर क्या आया है, ध्यान से देखिए। उसके बाद क्या है, उन्नीस हजार सात सौ इक्यासी, उन्नीस हजार सात सौ इक्यासी। उसके बाद क्या है, ये देखिए उन्नीस हजार नौ सौ बाईस। मैं आपको बोलने बोलूंगा अभी कुछ चीजें ध्यान सुनना आप। उन्नीस हजार कितना है, उन्नीस हजार नौ सौ बाईस, <coughs> सॉरी उन्नीस हजार नौ सौ बाईस, ठीक है। उसके बाद क्या है, बीस हजार सिक्सटी थ्री, बीस हजार सिक्सटी थ्री। तो देखिए ये जो रेड कलर की जो लाइन है, ये ध्यान से देखिए, एक तो क्या है इस लो से उठाया हमने, और दूसरा क्या है ये हमने कौन से यूज कर रहा हूं मैं, इंटरडे वाले लेवल। तो मैंने क्या बता दिया था, इंटरडे के लेवल थोड़े पास पास में होते हैं, और ये जो पोजीशन के लिए थोड़ा दूर दूर होता है। तो आपको अभी इंटरडे का लेवल करके आपको दिखा रहा हूं, ठीक है, ताकि दोनों से आपको कंफ्यूजन मिट जाए कि देखो दोनों किस तरह से यूज कर रहा हूं। तो ये जो ब्लू कलर के जो लाइन देख रहे हो, सॉरी रेड कलर की लाइन देख रहे हो, ये बेसिकली इंटरडे के लिए, ये भी डिस्टेंस अच्छी खासी है, ठीक है। तो उसके बाद देखो कौन कौन सा आया था, मैंने उसके बाद कौन सा यूज कर रहा हूं मैं, ये देखिए बीस हजार दो सौ पांच, बीस हजार दो सौ पांच, इसको भी हम पुट कर लेते हैं, बीस हजार दो सौ पांच, देखो मार्केट ने किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, खुद जाके चेक कर लीजिए। मार्केट ने एग्जैक्टली वहाँ से गया है, गिरा है। तो ये लेवल कैसे निकाला, ये लेवल हमने कैसे निकाला, इस लो से निकाला। चाहे आप पुराने लो से भी उठाओगे तो भी आपको यहाँ पर लेवल आपके आ जाएँगे। तो देखिए एक लो को पकड़ा और ऑटोमेटिक सारे लेवल निकाल के आएगा, किस तरह से मार्केट ने उसको रिएक्ट कर रहा है, जाके चेक कर सकते हो। सिमिलरली अगर डाउन साइड में अंदर गिरता है तो इन्हीं लेवल पर भी उठा सकते हो, या तो इस हाई को, इस हाई को आप लोगों को यहाँ पर पुट कर दो, यहाँ पुट कर दो, या यहाँ पर पुट कर दो, दोनों में से कोई जगह पुट कर दो। यहाँ पुट करोगे तो इंटरडे के लिए लेवल निकल के आएगा, थोड़ा पास पास में आएगा, और यहाँ पर लेवल पुट कर दोगे थोड़ा दूर दूर आएगा, यानी पोजिशनल के लिए। तो अगर मेरे को नीचे की तरफ जा रहा है तो मैं क्या करूँगा, इस वाले शीट को इसमें से हाई को पकड़ूँगा तो नीचे की तरफ लेवल मेरे को निकल के आएगा। और अगर मैं Resistance पकड़ना चाहता हूँ, ऊपर की तरफ जा रहा है, कहाँ से गिरेगा, तो मैं लो को पकड़ा, चाहे ये वाला लो को पकड़ो या तो ये वाला लो पकड़ो, दोनों में से कोई सा भी लो को आप उठा सकते हो, ठीक है। सिमिलरली चाहे आपने ये वाला यूज कर लो या आप ये वाला यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस पोजिशनल और इंटर अपने उसका फर्क है। अब देखो मार्केट ने किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, जाके आप चेक कर लो, आपको दिखेगा मार्केट ने एवरी टाइम इन लेवल को किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। तो कहने का मतलब इस तरह से लेवल को ड्रॉ किए जाते हैं। इंटरडे अगर करना है, फॉर एग्जांपल सेम लेवल को मैं अगर वन आवर के बेसिस पर यूज करना चाहता हूँ, टू आवर के बेसिस पर यूज करना चाहता हूँ, या थर्टी मिनट फिफ्टी मिनट कर, यानी थर्टी मिनट फिफ्टी मिनट हो, उसके बेसिस पर जो भी स्विंग हाई लगेगा उस स्विंग हाई को या स्विंग लो को मैंने इंटरडे वाले शीट पर डाल दूँगा तो ऑटोमेटिक मेरे को लेवल निकल के आएगा। और बिलीव करिए मार्केट बहुत बढ़िया तरीका से उसको रेस्पेक्ट करता है। किसी एक और दिन मैंने इंटरडे के लिए भी लेवल ड्रॉ करने का आपको तरीका बताऊँगा। तो ये Excel sheet जो है <coughs> ये ऑटोमेटिक है, तो <coughs> आपको सॉरी कुछ नहीं करना होता है, लेवल को यहाँ पर डाल दो, ऑटोमेटिक आपके लिए लेवल को निकाल के आपको दे देगा। तो चलिए थैंक यू. तो आज की क्लास मतलब आज की जो वीडियो यहीं तक एंड है।